नमस्कार दोस्तों, आज की हमारी कहानी का मूल्य है एक ऐसी शक्सियत का, जिनके बारे में सोचने का तरीका ही अलग था सुक्राथ. चलिए, हम उनके जीवन के कुछ खास पन्नों में घुलते हैं. सुक्राथ, एक प्राचीन युनानी दार्शनिक थे, जो अपने विचार शैली और दर्शनिक द्रिश्टी के लिए विख्यात थे. उनकी कहानी शुरू होती है एथिन्स, ग्रीस के एक छोटे से गाउं में, जहां उनका जन्म हुआ था. सुक्राथ के पिता का नाम सोफ्रोनिस कस था, और उनके माता का नाम फेनारेटे था. बचपन से ही सुक्राथ ने घ्यान और ग्यान में रुची ली, और वे अपने समय के विचारों से प्रभावित हुए. अपने जीवन में अपनी सोच को व्यक्त करने का कुछ खास तरीका अपनाएं वो सीधे सवाल पूछना पसंद करते थे जैसे लोगों में सोचने की प्रक्रिया को तेज करते थे सुकरात के दर्शनिक द्रिष्टी का मूल मंत्र था मैं जानता हूं कि मैं कुछ नहीं जानता इसका अर्थ था कि ग्यान का अनंद है और हमें हमेशा नई चीजें सीखने का मौका मिलता है इसी वजह से उन्हें अपने शिश्यों को भी ये सीखने की प्रेरना दी कि हमेशा खुले मन से नए विचार धरातल पर उतरें उनका उपदेश रचनात्मक तरीके से लोगों तक पहुंच गया था और उनका कार्यक्रम इतना प्रभावशाली था कि उनके शिश्य प्लेटों ने उनके विचारों को लिखकर समवाद नमक किताबे बनाई सुकरात का जीवन एक रोचक और ग्यान भरा सफर था लेकिन जैसे की हर कहानी में होता है उनकी कहानी में भी दुख भरे पल थे एथिन्स के लोग उनके विचारों से असंतुष्ट थे और उन्हें गैर जिम्मेदारी और धर्मद्रों के घेरे में फंसा दिया गया अंक में सुकरात को अपने विचारों पर रोक रहे उनके सिध्धानतों के लिए न्याय की मांग में अपने जीवन को बलिदान देने के लिए तयार हो गए तो, जैसा हमने देखा कि सुक्रात का जीवन एक अद्भुत ग्यान का सफर था उनकी कहानी ने हमें ये सिखाया कि खुले मन से सोचने और पूछने से ही हम नई ग्यान की ओर बढ़ सकते हैं सुक्रात के छत्र, जिन में से एक प्रसिद दार्शनिक प्लेटो भी थे अपने गुरू के विचारों को अपने जीवन में अमल में लाना शुरू किया प्लेटो ने सुक्रात के विचारों को अपने रिपबलिक में व्यक्त किया जिसने उन्हें आदर्श समाज की कल्ब ना की सुकरात की तरह प्लेटो भी विचार शैली में प्रशनोतर का तरीका अपनाते थे इसके अलावा एक और प्रसिद शिश्य सुकरात का था जैनोफन उन्हें भी सुकरात के उपदेशों को लिख कर उनके दर्शनिक द्रिष्टिकों को हम तक पहुँचाया सुकरात के विचारों ने आने वाले युगों में भी बड़े प्रभाव डाले लेकिन सुकरात की कहानी में एक दुख था एथिन्स के न्यायाले ने उन्हें पाइने की सजा सुनाई और वे अपने विचारों पर द्रिर रहे उनका विचार शैली और नयायप्रीताने उन्हें आज भी याद दिलाते हैं आज भी, सुक्रात का जीवन एक प्रेनादायक है जो हमें ये सिख़ता है कि सच्चाय और अध्यायन में लगे रहना किसी भी समय आसान नहीं होता उनकी कहानी हमें ये भी सिखाती है कि हमें हमेशा अपने विचारों पर विचार करते रहना चाहिए न्याय और सच्चाई की राह पर चलना चाहिए इसके बाद सुकरात के छत्रों ने उनके विचारों को आगे बढ़ाने का काम किया उनकी प्रतिभा और ग्यान का पत आगे बढ़ा और उन्हें अलग-अलग शेत्रों में अपने विचारों को व्यक्त किया एक या एक से अरस्तु जिसे सुकरात के शिश्य प्लेटों ने सिखाया उसने भी अपने विचारों और द्रिश्टिकों से दर्शनिक समाज को और भी गहनाई तक पहुँचाया अरस्तु का काम, निकोमेचियन एथिक्स, आज भी दर्शनिक और नैतिक विचारों का एक महतव पूर्ण स्थल है सुकरात के विचारों ने काई शाखाएं बनाई और हर एक शाखा ने अपने आप में एक खास द्रिश्टी और सिध्धान्त विक्सित किया इन में से कुछ विचार धाराएं आज भी जिन्दा हैं और लोगों के मानसिक विकास में महतव पूर्ण भूमिका निभा रही है इसके अलावा सुकरात के विचारों की प्रस्तुती आज भी है उनका तरीका, सवाल पूछने का अंदाज और न्यायप्रियता हमें आज भी प्रभावित करते हैं उनकी कहानी ने हमें ये सिखाया कि व्यक्ति अपने विचारों और मूल्यों पर कायम है तो वह कभी भी समय के साथ संतुष्ट रहता है तो ये थी सुकरात और उसके शिश्यों की कहानी, जिनकी सोच ने दर्शनिक इतिहास में एक हमस्थल बनाया अगली कहानी में हम देखेंगे कुछ और दर्शनिक व्यक्तित्व की कहानी, जिन्होंने अपने योग को कैसे प्रभावित किया इस कहानी का अगला पन्ना हमें ले जाता है एक और महान दर्शन की या अरस्तू की अरस्तू, सुकरात के शिशे और प्लेटो के गुरू, अपने विचार और दृष्टी के लिए प्रसिद थे अरस्तू ने अपने जीवन में व्यक्तित्व, सामाजिक और राजनीतिक विशेयों पर अपने विचारों को व्यक्त किया उनकी कला और विज्ञान के क्षेत्र में महत्वपूर्ण योगदान आज भी हमारे समाज में महसूस होता है उनकी पुस्तक, राजनीती, में उन्होंने समाज शास्त्र और राजनीती के विचारों को व्यक्त किया जिसे आज भी लोग उन्हें ताजजुप से सिखाते हैं उनका तरह तरह के विचार विमर्ष में अलग था और उन्हें अनेक प्रकार के द्रिश्टिकोनों को समझा गया अरस्तु का तरीका साकार और व्यक्तित्वर अनुभव को महत्वद देते थे और गोल्डन मीन सिध्धान्त को बढ़ावा देते थे जो कहता है कि हर एक चीज में संतुष रहना चाहिए अरस्तु के विचारों ने नीती और दर्शनिक अध्ययन में नए धरातल को छूलिया उनका योगदान आज भी दर्शनिक समाज में याद किया जाता है और उनकी किताबें आज भी पढ़ी जाती है इस प्रकार, सुकरात, प्लेटो और अरस्तु के विचारों ने एक दर्शनिक परंप्रा को जन दिया जो आज भी हमारे समाज में प्रभावित है इनके विचारों ने हमें ये सिखाया की सोचने का तरीका और विचार धाराएं हमारे जीवन को कैसे प्रभावित करती है आगे की कहानी हमें ले जाती है एक और महत्व पूर्ण दर्शन की या कनफ्यूशियस की Confucius, प्राचीन-चीन के एक महान दर्शन और शिक्षक थे, जिनकी सोच और सिद्धान्तों ने समाज को सुधारने का काम किया Confucius ने अपने जीवन में सामाजिक व्यवस्था, शिक्षा और व्यक्तित्व सुधार पर जोर दिया उनकी सबसे प्रसिद पुस्तक, एनालेक्ट्स, लुन्यू है, जिसने अपने विचारों और उपदेशों को व्यक्त किया उनका मूल मंत्र था, दूसरों से वार्ता करो जैसे तुम चाहते हो कि तुम से वार्ता किया जाए कनफ्यूशियस ने समाज को सुधारने के लिए व्यक्ती की अच्छी आदत, नीती और सहयोग की एहमियत को बहुत बड़ा बनाया उनका तारिका गुरू शिश्य परमपरा पर आधारित था, जिसमें शिश्य अपने गुरू के उपर आदर और विशेश का सम्मान करते थे कन्फ्यूशियस ने शिक्षा को एक महत्वपूर्ण आंग बताया और समाज को समरिद्धी और शांती की दिशा में बढ़ाने का मार्ग दिखाया उनके विचार आज भी चीन और दुनिया भर में महत्वपूर्ण है कन्फ्यूशिवाद नमक दर्शनिक परंप्रा आज भी समाज में दिखती है और लोग उनके तरीकों से प्रभावित है इस प्रकार सुकरात प्लेटो अरस्टू और कन्फ्यूशियस जैसे महापुरुशों की कहानी ने हमें ये सिखाया की समाज को सुधारने के लिए ग्यान और दर्शनिक विचार कितना महत्वपूर्ण पूर्ण होता है अगले अध्याए में हम आपको लेकर जाएंगे एक और महत्वपूर्ण दर्शन की खोज में बुद्ध की तरफ गौतम बुद्ध प्राचीन भारत के महान दर्शनिकों में से एक थे जिनकी सोच और उपदेशों ने उलेखनियता हासिल की बुद्ध का जीवन एक राजकुमार से लेकर एक महान गुरू बनने की कहानी है उन्हों सामाजिक दुखों और व्यक्तिगत क्लेशों पर गहरा विचार किया और अपने जीवन को धार्मिक एवम आध्यात्मिक मार पर स्थापित करने का फैसला किया बुद्ध ने चार आर्य सत्य और आर्ट गुनापत जैसे मूलों को प्रचारित किया जिनसे व्यक्ति को दुखों से मुक्ति और अंतरिक शांती की खोज में सहायक होने का मार दिया गया उनकी भाषा और तरिका जो साधारन लोगों तक पहुंच में सहच था ने उनके उपदेशों को विशेश रूप से लोग प्रिय बनाया उनका तारिका सिध्धान्त और अमल की या लोगों को प्रेरना करता था बुद्ध के दर्शनिक विचार आज भी दुनिया भर में लोग प्रिय हैं और उनका असर आधुनिक धार्मिक समाज में भी देखा जा सकता है इस तरह हम देखते हैं कि दर्शनिकों की परंपरा में अनेक महत्ता पूर्ण व्यक्ति आई हैं जिन्होंने समाज को सुधारने और व्यक्ति को अध्यात्मिक मार पर ले जाने के लिए अपने विचारों को व्यक्त किया अब हम देखते हैं एक और महत्तव पूर्ण दर्शन की कहानी महत्मा गांधी की गांधी जी भारत के प्राचीन युग में एक शक्तिशाली दर्शन और नेता थे जिन्होंने अपने अहिंसा और सत्याग्रा के सिध्धान से भारत को आजादी दिलाने में महान भूमिका निभाई गांधी जी का जीवन विचार धारा और व्यवहार को एक साथ लाने का एक सुन्दर उद्धार है उन्हें सत्याग्रा के माध्यम से जो अहिंसा और सत्य पर आधारित था भारत को आजादी दिलाने का प्रयास किया उनकी सार्वबों प्रसिद्धी सत्याग्रह, नमक मार्च, भारत की जनता को सफलता प्राप्त करने में सफलता प्राप्त हुई गांधी जी ने सामाजिक सम्रस्ता, सर्वोदे और अहिंसा के सिध्धान्थ पर विशेश बल दिया उनका तरीका व्यक्तिगत शुद्धी, स्वदेशी आंदोलन और खादी पहचान जैसा आम आदमी के लिए सुखत तरीकों से जुड़ा रहा उनकी भाषा साधारन लोगों तक पहुंचने में सहच थी, और उनके विचारों ने देश और दुनिया भर में लोग प्रियता हासिल की गांधी जी ने दिखाया कि एक छोटा व्यक्ति भी बड़ा परिवर्तन ला सकता है अगर उसके विचार और कार्यक्षे तो सही हो इस प्रकार गांधी जी ने दर्शनिकों की परंपरा को आगे बढ़ाया और उनके सिध्धान्तों ने आधुनिक समाज में भी असर छोड़ा अगले अध्याय में हम एक और दर्शनिक व्यक्ति की कहानी में खो जाते हैं स्वामी विवेकानन की तरफ स्वामी विवेकानन भारत के प्राचीन दर्शन और आध्यात्मिक गुरूओं की परंपरा को नई उर्जा और दिशा दी विवेकानन जी ने अपने विचारों और आध्यात्मिक द्रिष्टी से उलेकनिया हासिल की उनका प्रसिद भाषन शिकागो संबोधन में जो विश्व धर्म संसद में दिया गया था ने दुनिया भर में उनकी लोग प्रियता बधाई उन्हें सनातन धर्म और अध्यात्म की महान भाषा को विदेशी लोगों तक पहुँचाना चाहिए विवेकानन्द जी ने सामाजिक सम्रस्ता, मानव सेवा और व्यक्तित्व की आत्मा शोध के मूलियों पर आदर्श व्यवहार को महत्व दिया उनकी शिक्षाओं ने लोगों को जागरूप किया और उन्हें आत्म सम्वेदना और लोग कल्यान किया मार्ग दर्शन किया उनकी एक प्रसिद कहानी थी उठो, जागो और तब तक मत रुको जब तक मंजिल न प्राप्थ हो युवाओं को प्रगतिशील सोच और देश की सेवा में योगदान देने का प्रोटसाहन दिया विवेकानंद जी का दर्शनिक विरासत में अमरित व्यापक्ता और आध्यात्मिक अनुभूती का महत्व है उनका आध्यात्मिक वारिस उनके अनुसर हर व्यक्ति में परमात्मा का निवास होता है और मानव जीवन को मूल सिध्धान पर स्थापित करना चाहिए इस प्रकार स्वामी विवेकानंद ने दर्शनिकों की परमप्रा को भारतिय समाज में नए उजाले से रोशन किया और उनके विचारों ने मानव जीवन को और भी समवेदनाशील बना दिया अगले अध्याए में हम एक और महत्व पूर्ण दर्शनिक व्यक्ति किया बढ़ते हैं रवींद्रनाथ टैगोर की टैगोर भारत के महान कवी, साहित्यकार और दर्शनिक थे जिनके काव्य और विचारों ने दुनिया भर में प्रशन सापाई टैगोर ने अपनी कविताएं, उपन्यास और निबंदों के माध्यम से व्यक्तित्व प्रेम, स्वतंत्रता और मानवता के मूल मंत्रों पर अधारित विचार व्यक्त किया उनके काव्य और संगीत ने आध्यात में कनुभूती का महत्व बढ़ाया उनका मूल मंत्र था, जोईत और डाक्षुने के उना आशे, तो बेएकला चोलो रे इसका अर्थ था कि अगर कोई भी तुम्हें सुने नहीं आता, तो तुम अपने मार्ग पर आगे बढ़ो टैगोर ने सामाजिक संवेदना और मानव भायचारा को महत्व दिया उनका प्रसिद काव्यग, गीतान जली, ने उन्हें साहित्य में नोबेल पुरसकार से सम्मानित किया टैगोर का संगीत, कविताएं और उनके दर्शनिक विचार लोगों को सहज और सुन्दर प्रभाव से प्रभावित करते हैं टैगोर ने विश्व भारती विश्व विध्याले की स्थापना की, जिसे उन्होंने एक विश्व व्यापक अध्ययन और सांस्कृतिक संस्थान बनाने का उगदेश दिया विश्व भारती ने अनेक देशों के विद्यार्थियों को एक साथ लाने में बड़ा योगदान दिया इस प्रकार रवींद्रनात टेगोर ने अपनी कल्पना और दर्शनिक विचारों से भारत की संस्कृति को और दुनिया भर में प्रशंसा दिलाने में बड़ा योगदान दिया अगले अध्याए में हम एक और प्रसिद दर्शनिक व्यक्ति हैं डॉक्टर बी आर अमबेडकर की डॉक्टर अमबेडकर भारत के प्राचीन दर्शन और सामाजिक सुधारकों की परंप्रा में से एक थे जिनको भारत को संविधान देने में महत्वपूर्ण भूमिका निभानी थी डॉक्टर, बी, आर, अम्बेगकर ने अपने जीवन में सामाजिक न्याय और सम्रस्ता की या अपने विचारों को दिशा देने में काई महीने और साल बिताए उन्हें समाज को मजबूत बनाने के लिए अनेक सुधारात्मक कदम उठाने चाहिए जिनमें से उनका मूल सिध्धान था शिक्षित करो, आंदोलन करो, संगठित होओ, शिक्षित करो, प्रतिरोध करो, संगठन बनाओ उनका मूल आधार अधिकार, न्याय और सम्रस्ता के सिध्धान पर आधारित था अंबेगकर ने भारतिय सम्विधान की रचना में भी महत्वपूर्ण भूमिका निभाई जैसे भारत का सम्विधान दिवस या सम्विधान दिवस के रूप में मनाया जाता है उन्हें समाज में वर्ग विवाद को मिटाने, समाज में समरस्ता और न्याए को बढ़ाने और समाज के सभी वर्गों को एक समान दर्जा और अधिकार देने के लिए प्रयास करना चाहिए अम्बेगकर जी ने भारत को सामाजिक न्याय, आर्थिक समानता और राजनीतिक स्वतंतरता का मार्ग दर्शन दिया उनके विचारों ने समाज को जागरूप किया और भारत में अनेक लोगों को आरक्षन और अधिकार दिलाने में सहायता हुई इस प्रकार है डॉक्टर, बी, आर, अम्बेगकर ने अपने विचारों और कार्यक शेत्र से भारतिय समाज को सामाजिक सुधार और न्याय की दिशा में अग्रसार किया अगले अध्याय में हम एक और महान दर्शनिक व्यक्ति की या बढ़ते हैं, पंडित जवाहरलाल नेहरू की नेहरू, भारत के प्रथम प्रधानमंत्री और स्वतंत्रता सेनानी थे, जिनके अपने योग में विकास हुए दर्शनिकों में से एक थे नेहरू ने अपने जीवन में आध्यात्मिक्ता, अधिकार और सम्रस्ता के मूलियों को प्रशिक्षन दिया उनका विचार था कि शिक्षा और विकास के माध्यम से समाज को सुधारा जा सकता है उनको शिक्षा को एक समाज सुधार का मध्यम बनाने के लिए काई कार्यक्रम शुरू करना चाहिए उनका प्रभाव भाषा और लेखन का तरीका लोगों को प्रेरित करता था उनका विशेश योगदान भारत के आदिवासियों, महिलाओं और कमजोर वर्गों के अधिकारों में था नहरुबादी समाजवाद के तहट उन्हें समाज में आर्थिक समानता और सामाजिक न्याय के लिए प्रगतिशील कदम उठाना चाहिए पंडित नहरु ने भारत को एक आजाद और प्रगतिशील देश बनाने के लिए महत्वपूर्ण नीतियां बनाई उनके नित्रित्व में भारत ने अपनी आजादी हासिल की और उनके देश को आधुनिकी करन किया बढ़ाने में बड़ा योगदान दिया नहरु जी का विचार था कि सभी वर्ग एक साथ मिलकर समाज को आगे बढ़ा सकते हैं उन्हें पंच्शील के सिध्धान्त का भी प्रचार करना चाहिए जिसकी शांती और समवाद की एहमियत थी इस प्रकार पंडित जवाहरलाल नहरु ने भारत को एक नए योग की ओर ले जाने में बड़ा योगदान दिया अगले अध्याय में हम एक और दर्शनिक व्यक्ती की कहानी में खो जाते हैं डॉक्टर ए, पी, जे, अब्दूल कलाम की डॉक्टर, कलाम, भारत के प्रथम व्यक्ती थे जो राश्ट्रपती पद पर चुने गए और उनके विचारों ने अनेक युवाओं को प्रभावित किया कलाम जी ने अपने जीवन में शिक्षा, विज्ञान और देश सेवा को महत्व दिया उनका सपना था देखना की भारत एक सम्रिध और विक्सित देश बने, उनका मूल सिध्धान था, सादा जीवन, उच्च विचार, यानी की सरल जीवन और उच्चा सोच उन्हों भारत को एक आत्म निर्भर और विज्ञान प्रधान देश बनाने के लिए काई मार्ग दर्शक योजना तैयार करें कलाम जी ने युवाओं को प्रगतिशील सोच, संभावनाओं में विश्वास और मेहनत के माध्यम से अपने लक्षे तक पहुँचने के लिए प्रेरित किया उन्हें बच्चों को पढ़ने, लिखने और ग्यान प्राप्त करने के लिए बढ़ा दिया कलाम जी का व्यक्तित्व हमेशा मानव कल्यान, शांती और प्रगतिशील विकास के लिए प्रगतिशील रहा डॉक्टर, कलाम ने आपने विशन 2020 के माध्यम से भारत को एक विक्सित देश बनाने का सपना देखा उनके नित्रित्व और विचारों ने देश को युवा शक्ती और विज्ञान के अग्रसार में बढ़ा योगदान दिया इस प्रकार, डॉक्टर, ए, पी, जे, अब्दूल कलाम ने अपने दर्शनिक द्रिश्टिकोन और कार्यक शेत्र से भारत को एक बहतर कलकी और ले जाने में बढ़ा योगदान दिया इस प्रकार, हमने देखा कि दर्शनिकों की परंपरा ने समाज को विभिंद्रिश्टियों से देखा है और उसे बहतर बनाने के लिए अपने विचारों को व्यक्त किया है हर एक दर्शनिक ने अपने समय में महत्व पूर्ण मुद्दों पर ध्यान दिया और अपने विचारों से लोगों को प्रभावित किया आज भी महान दर्शनिकों के विचारों का असर हमारे समाज में है उन्हें न्याई, सम्रस्ता, शिक्षा और सामाजिक समवेदना के मूलियों को समाज में गहराई तक फैलाने का काम करना चाहिए दर्शनिकों की कहानी हमारे लिए एक आध्यात में कियात्रा है जिसमें हम उनके विचारों से कुछ नया सीख सकते है व्यक्तित्वों ने दिखाया कि एक व्यक्ती अपनी सोच, विचार और कारियों से समाज को कैसे बदल सकता है आज भी हमें महान दर्शनिकों से प्रेरना मिलती है कि हमें भी समाज सुधार में अपना योगदान देना चाहिए अपने जीवन में उनके सिध्धान्तों को अमल में लाने से हम खुद को और अपने आसपास के लोगों को भी बहतर बनाने में मदद कर सकते है ये कहानी हमें ये सिखाती है कि ग्यान और दर्शनिक विचार हमारे जीवन को सारथी के रूप में मजबूती और दिशा प्रदान करते है आगे बढ़ने का साहस और नई द्रिष्टियों की तलाश हमें हमेशा आगे बढ़ने में मदद करती है और इसके साथ हमारा ये सफर यहां समाप्थ होता है आपका समय देने के लिए धन्यवाद तो मत भूलिए वीडियो को लाइक करें शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें हम मिलेंगे अगले एपिसोड में तब तक के लिए शुभ रातरी